नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में variable capacitor diode या VARACTOR DIODE के बारे में डिटेल में डिस्कशन करेंगे। देखो, ये जो सिंबल है ये हमारा VARACTOR DIODE का सिंबल है। इसमें जो एनोड होता है ये होता है पॉजिटिव टर्मिनल और जो कैथोड होता है वो होता है नेगेटिव टर्मिनल। तो पॉइंट वन देखो, जो VARACTOR DIODE होता है वो हमेशा रिवर्स बायस्ड में ही कनेक्शन होता है। मीन्स जो एनोड होता है पॉजिटिव टर्मिनल वो बैटरी के नेगेटिव के साथ, और जो नेगेटिव कैथोड होता है वो बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल में कनेक्शन होता है। इसको ही हम कहते हैं रिवर्स बायस्ड। उसके बाद पॉइंट टू देखो, जो VARACTOR DIODE होता है वो एक variable capacitor जैसा ही होता है। तो देखो क्यों होता है, क्योंकि जो variable capacitor होता है या कैपेसिटर होता है उसमें एक पॉजिटिव प्लेट रहता है और एक नेगेटिव प्लेट रहता है, और दोनों के बीच में एक डाइइलेक्ट्रिक इंसुलेटर रहता है। और जो हमारा VARACTOR DIODE होता है उसमें भी देखो ये P type means positive plate type जैसा रहता है और ये N type means negative plate जैसा रहता है, और दोनों के बीच में ये हमारा डिप्लेशन रीजन होता है। और ये जो डिप्लेशन रीजन होता है ये एक डाइइलेक्ट्रिक इंसुलेटर जैसा काम करता है। तो इसीलिए जो VARACTOR DIODE होता है वो एक variable capacitor जैसा ही होता है। उसके बाद देखो नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट देखो, जो VARACTOR DIODE होता है उसका रिवर्स वोल्टेज और कैपेसिटेंस दोनों आपस में इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। कि तो देखो कैसे होता है, ये पी टाइप मीन्स पॉजिटिव है, अगर इसको हम रिवर्स बायस्ड में कनेक्शन करेंगे तो इसको नेगेटिव के साथ करेंगे, और ये नेगेटिव है तो इसको हम कनेक्शन करेंगे पॉजिटिव के साथ। तो ये जो बैटरी है, इस बैटरी का जब हम वोल्टेज का इंक्रीज करेंगे तब क्या होगा, जो डिप्लेशन रीजन था, इधर जो डिप्लेशन रीजन था इसका एरिया और ज़्यादा इंक्रीज होगा। तो देखो दोनों के बीच में डिस्टेंस भी इंक्रीज होता है। तो देखो जो कैपेसिटेंस होता है, कैपेसिटेंस का फॉर्मूला होता है capacitance is equal to epsilon zero A means area divide by distance. अगर डिस्टेंस इंक्रीज होता है, जब हम वोल्टेज को इंक्रीज करते हैं तब डिस्टेंस भी इंक्रीज होता है, और जब डिस्टेंस इंक्रीज होता है तब कैपेसिटेंस का वैल्यू डिक्रीज कम होता है, क्योंकि डिस्टेंस और कैपेसिटेंस दोनों आपस में इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। तो इसीलिए जो VARACTOR होता है उसका रिवर्स वोल्टेज और कैपेसिटेंस दोनों आपस में इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। उसके बाद देखो नेक्स्ट पॉइंट क्या है, नेक्स्ट पॉइंट है जो VARACTOR DIODE होता है उसको हम कहाँ पर यूज करते हैं। तो देखो जो हमारा टीवी रिसीवर होता है और ऑटोमोबाइल रेडियो होता है उसका जो ट्यून्ड कैपेसिटर होता है उसके बदले आज हम क्या आजकल हम क्या करते हैं ना, इस VARACTOR DIODE को यूज करते हैं उस फ्रीक्वेंसी को कैच करने के लिए। तो आज के लिए इतना ही, thanks for watching. और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।